नमस्कार साथियों, जैसा कि आपने थंबनेल में पढ़ा है कि रीट की परीक्षा फिर से आ गई है। रीट की भर्ती 2022 में फिर से आने वाली है और इसकी घोषणा कर दी है हमारे माननीय मुख्यमंत्री श्री अशोक गहलोत जी ने। अभी अभी ट्वीट आया है, चलिए आपको उसी पर लेकर के चलते हैं, उसी पे बात करते हैं। तो अभी अभी हमारे सीएम साहब ने reet 2022 की भर्ती को लेकर के क्या ट्वीट किया है, चलिए देखते हैं। ये आप देख सकते हैं अशोक गहलोत जी का अभी अभी का ट्वीट है कि वर्ष 2022 में आप देख सकते हैं 14-15 मई को रीट की परीक्षा आयोजित करने का निर्णय लिया गया है, जिसमें प्रदेश के 20,000 नए शिक्षक, जी हाँ दोस्तों 20,000 भर्ती आने वाली है रीट की। तो आप अपनी कमर कस लीजिए, बिल्कुल तैयार हो जाइए। इस भर्ती में विशेष शिक्षकों हेतु यानी स्पेशल जो एजुकेशन वाले हैं उनकी भी पोस्टें आएंगी और इससे रोजगार के नए अवसर प्राप्त होंगे। और इसी के साथ आप फर्स्ट इंडिया न्यूज़ का भी देख सकते हैं, इन्हीं के ट्वीट के आधार पर इन्होंने न्यूज़ बनाई है। गहलोत सरकार का बेरोजगारों को बड़ा तोहफा, 20,000 नए शिक्षक, रीट की परीक्षा होने जा रही है दोस्तों, 15 मई को ये हो जाएगी। तो अभी से आप अपनी तैयारी बिल्कुल पूरी रखें। और इसके साथ एक छोटी सी खबर और भी है, ये भी देख सकते हैं आप। जो लोग पैरा टीचर्स हैं, पैरा टीचर्स के लिए संघर्ष कर रहे थे लोग, उनके लिए भी एक इन्होंने ट्वीट किया है अशोक गहलोत जी ने, यहाँ पे आप देख सकते हैं। इसके साथ ही पैरा टीचर्स, शिक्षाकर्मी, मदरसा, पैरा टीचर्स एवं पंचायत सहायकों की समस्याओं को भी माननीय उच्चतम न्यायालय के निर्णयों के ध्यान में रखते हुए हल करने की समयबद्ध रूप से योजना बनाने के निर्देश दे दिए हैं। तो इन पर भी जल्द ही फैसला आएगा। पैरा टीचर और शिक्षाकर्मी जो लंबे समय से संघर्ष कर रहे हैं तो उन पर भी फैसला आने की पूरी पूरी उम्मीद है। फिलहाल आपके सामने जो बड़ी खबर निकल के आ रही है वो निकल के आ रही है दोस्तों reet 2022। हाँ जी, reet 2022 होने वाली है। 2022 के अंदर 14-15 मई को इसका एग्ज़ाम है। कितने को होगा दोस्तों? 14-15 मई को। तो ये आप ध्यान रखिए, अभी से आप अपनी तैयारी पूरी रखिए। 14-15 मई को एग्ज़ाम निश्चित रूप से होगा, क्योंकि माननीय मुख्यमंत्री जी ने खुद ये घोषणा कर दी है। तो आप देख सकते हैं, एक बार फिर से आप देख सकते हैं ये सारा ट्वीट अच्छे से आप पढ़ सकते हैं। माननीय अशोक गहलोत जी हमारे जो सीएम हैं, उन्होंने घोषणा की है कि 20,000 भर्ती होने वाली है। 14-15 मई को एग्ज़ाम होगा रीट की परीक्षा की। और पैरा टीचर से संबंधित भी उन्होंने एक ट्वीट किया है, ये भी आप पढ़ सकते हैं। इसके साथ ही आपका फर्स्ट इंडिया न्यूज़ का भी आप देख सकते हैं ट्वीट उन्होंने भी कर दिया है। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिए। धन्यवाद दोस्तों।